आस्था रुच्साह काम महापर्व है छट छट पूजा का पर्व सूरेदेव की आराधना के लिए मनाया जाता है चार दिनों तक चलने वाली ये पूजा कार्तिक मास की शुकल पक्ष की चतुर्थी से शुरू होती है जिसे हिंदू धर्म में सूरेदेव और छटी मया की पूजा के सबसे कठिन व्रतों में भी गिना जाता है जिसके शुरुवात नहाय खाय के साथ होती है फिर खर्ना विधी और फिर सूरे के अर्गि से होती है इस व्रत की समाप्ती इस साल छट का ये पर 31 अक्टूबर से शुरू हो रहा है जो की 2 नवंबर तक चलेगा ऐसे में लगभग सभी इस व्रत को करते हैं लेकिन वहीं कई महिलाएं ऐसी भी होती है जो छट के इस व्रत को नहीं रख पाती हैं ऐसे में अगर आप भी इस बार छट का व्रत नहीं रख पा रही है तो हम आपको कुछ ऐसे उपाई बताने जा रहे हैं जिससे आप छटी मईया का आशिरवाद बिना वरत रखे पा सकेंगी और उनकी कृपा आप पर हमेशा बनी रहेगी आईए आपको बताते हैं अगर आप छट का वरत नहीं कर पा रही हैं तो आप क्या कर सकती हैं? छट का वरत ना कर पाने वाले आपकी मनुकामना पूर्थी के लिए चार दिन सूरी की पूजा जरूर करें रोज सुभ़ तामवे के लोटे में जल के साथ गुड मिला कर अर्ग दें सूरी को धूप दीपक भी दिखाएं सूरीदेव को फल, मिठाई, नारियल और लाल सिंदूर चढ़ाना ना भूलें छट पर्व के दोरान चारों दिन पूरे सफाई और सात्विक्ता बरतें किसी छट व्रत धारी की सेवा और सहायता करें गुड और आटे की विशेश मिठाई ठेकुआ जरूर बनाएं और इसे गरीबों और बच्चों में बांटें चट के दिनों में दोनों ही अर्ग जरूर दें और सूरीदेव की कृपा की प्राथना करें चट कवरत रखने वाले लोगों के चरन चुकर आशिरवाद जरूर लें तो अगर आप भी इस बार चट कवरत नहीं रख पा रही हैं तो चटी मैया का आशिरवाद पाने के लिए आप ये विशेश उपाय कर सकती हैं वैसे अगर आप हर सार छट का वरत करते हैं, लेकिन किसी कारण से ये वरत नहीं कर पा रहे हैं, तो आप किसी दूसरे से भी अपना प्रसाद चड़वा सकते हैं. यहां तक कि आज पडोस में भी यदि कोई व्रतीत है तो आप उसे अपना प्रसाद दे सकते हैं आपके बदले छटी माई को वो वेक्ती भी प्रसाद चड़ा सकता है झाली प्रसाद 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 चाई है